आप भी phonepe का उपयोग करते हैं और आप phonepe में एक से ज़्यादा bank account रखते हैं। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं किस प्रकार से आप अपने phonepe के अंदर अपने bank account को चेंज कर सकते हैं सिर्फ एक दो स्टेप में ही। तो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना धीरेन्द्र सिंह बिष्ट और आप देख रहे हैं इस समय TechNet Me। तो चलिए दोस्तों, विस्तारपूर्वक जानते हैं कि आप अपने मन पसंदीदा मन पसंदीदा बैंक से किस प्रकार से phonepe के अंदर प्राइमरी बैंक बना करके लेन देन कर सकते हैं। तो चलिए विस्तारपूर्वक जानते हैं। phonepe में आप अपना bank account बदलने के लिए सर्वप्रथम phonepe account open, phonepe application open करेंगे और phonepe application open करते ही अपना वेरिफिकेशन पिन लगाएं और ओपन हो जाएगा। दोस्तों, होम पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और होम पेज में आते प्रोफाइल के ऑप्शन में क्लिक करना है और प्रोफाइल के ऑप्शन में जाते दोस्तों देखेंगे आपको दिखाई देगा यहाँ पर आपके साथ जुड़े हुए जितने भी bank account हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे आना है और नीचे देखना है, यहाँ पे आना है पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स या आके bank account पर क्लिक कर देना है। ये आपको bank account दिखाई दे जाएगा यहाँ पे और ये आपकी मर्जी है, यहाँ पे कोई और bank account ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। बाकी हमारे यहाँ पर एक, दो, तीन और चार bank account जुड़े हुए हैं। जैसा कि मुझे अभी हमारे पेटीएम पेमेंट बैंक को मुख्य बैंक बनाना है तो मुझे पेटीएम पेमेंट बैंक के ऊपर क्लिक करना है और इस पर करते दोस्तों यहाँ पर सेट एज प्राइमर के ऑप्शन पर आपको देखना है गौर की और इसके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो ये आ जाएगा are you sure to want to change your default bank account, हम कंफर्म कर लेंगे, जिससे ये पेटीएम पेमेंट बैंक हमारा डिफ़ॉल्ट bank account बन जाएगा हमारा और इसी से हमारी अब लेन देन होगी। देखिए दोस्तों, primary bank account बन चुका है और हमारा एसबीआई और पीएनबी बैंक थोड़े लास्ट में जा चुके हैं। यदि आपको अपने bank account और भी ऐड करने हैं तो आप add a bank account option पर क्लिक कर सकते हैं और जो जोन से बैंक में आपका अकाउंट है उसके ऊपर क्लिक करें और आप उस अकाउंट को यहाँ पे जोड़ सकते हैं और बैंक वेरिफिकेशन होने के बाद में आपका अकाउंट जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार आप इन कुछ स्टेप का पालन करके आप अपने phonepe में अपना bank account change कर सकते हैं और मनचाहा बैंक आप ऐड कर सकते हैं। अब phonepe के अंदर यूपीआई बनाने के लिए आपको डेबिट डेबिट कार्ड की आवश्यकता नहीं है कि केवल आपकी उम्र 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। आप आधार यूपीआई बना सकते हैं। आधार कार्ड से यूपीआई पिन बनाने के लिए ऊपर आई बटन में एक वीडियो दी गई है, उस वीडियो को देखें जिसके द्वारा आप घर बैठे अपने आधार कार्ड से बिना एटीएम कार्ड के phonepe एप्लीकेशन चला सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना धीरेन्द्र सिंह बिष्ट और आशा करता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और भविष्य में आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो को देखेंगे और देखते रहिए आप TechNet Me। चलिए, धन्यवाद।